नमस्कार, स्टार गेज 11 में आपका स्वागत है। आज हम राहु ग्रह के बारे में चर्चा करेंगे। राहु को मायावी माना जाता है। जब राहु का शुभ प्रभाव होता है तो रंग को भी राजा बना देता है और जब अशुभ प्रभाव होता है तो राजा को रंग बना देता है। शरीर में कान, जिह्वा और सारा सिर पर राहु का विशेष प्रभाव होता है। राहु की देवी सरस्वती है। राहु को नीले फूल प्रिय होते हैं। आज हम राहु के खाना नंबर एक के बारे में बात करेंगे। खाना नंबर एक में राहु क्या प्रभाव दिखाता है और इसके लिए हम क्या रेमेडीज़ कर सकते हैं और राहु को किस प्रकार शुभ बना सकते हैं, इस बारे में बात करेंगे। खाना नंबर एक मंगल और सूर्य से प्रभावित होता है। पहले घर में स्थित ग्रह को सभी ग्रहों का राजा माना जाता है। इस घर में राहु उच्च सूर्य का फल देता है, लेकिन कुंडली में जिस घर में सूर्य होगा वहाँ खराब फल देगा। यदि मंगल, शनि और ketu कुंडली में कमज़ोर हों तो राहु भी अशुभ फल देता है। अगर मंगल, शनि और ketu शुभ होंगे तो राहु भी शुभ फल देगा। राहु अशुभ हो तो व्यक्ति को शादी के बाद ससुराल से इलेक्ट्रिक सामान नहीं लेना चाहिए और ना ही नीले काले कपड़े ही ससुराल से लेने चाहिए, वरना उसकी संतान को प्रॉब्लम हो सकती है। इसका अशुभ परिणाम बयालीस साल की उम्र तक ही रहता है। राहु लगन वाले को सक्सेस पाने की तीव्र इच्छा होती है। उस, उनको प्रभावशाली और समृद्ध बनने की भी बहुत इच्छा हो जाती है। वे कॉम्पिटिटर होते हैं। वे अपनी, अपना बेस्ट देने के लिए भी कुछ भी कर सकते हैं। उनकी इच्छा होती है कि दूसरे लोग उनकी प्रशंसा करें। लगन में राहु व्यक्ति को अनैतिकता की ओर भी ले जाता है। राहु लगन वाला व्यक्ति शराब पीने का भी आदी हो सकता है। अगर इस लग, लगन राहु पर शुभ दृष्टि से हो तो बुरा असर भी कम हो सकता है। अधिकतर लगन में राहु अच्छे परिणाम देता है। अगर राहु लगन में अच्छी राशि में हो तो अप्रत्याशित रूप से धन और ऐश्वर्य भी देता है। राहु अगर लगन में होता है तो व्यक्ति का स्वभाव भी लचीला होता है और वह परिवर्तनशील भी होता है। पर राहु लगन वाला अपनी क्षमता को पहचान नहीं पाता। राहु लगन वाला व्यक्ति जोड़ तोड़ करने में माहिर होता है।
और उसकी इच्छाएं कभी भी खत्म नहीं होती। राहु लगन वाला व्यक्ति विदेशों से भी यात्रा करने में पीछे नहीं हटता। राहु लगन वाले की को रूप रंग के प्रति बहुत ही चिंता रहती है। राहु लगन वाले व्यक्ति बातूनी होते हैं। राहु लगन वाले को शेयरों पर निवेश करने में भी बचते देखे गए हैं। ये बिजनेस में स्टेबिलिटी चाहते हैं। लगन में राहु हो तो व्यक्ति आसानी से किसी से भी विश्वासघात कर लेता है। राहु लगन वाले का लापरवाही वाला रवैया और विश्वासघाती रवैया इसके वैवाहिक जीवन में भी प्रॉब्लम क्रिएट करता है। राहु लगन वाले व्यक्ति को रिश्तों और घरेलू जिम्मेदारियां लेने से भी कतराते हुए देखा गया है। करियर में इस भाव में स्थित राहु व्यक्ति को एम्बिशियस बनाता है, तकनीक से प्यार करने वाला बनाता है। कभी-कभी जीवन में उच्च लक्ष्यों और आधिकारिक पदों को प्राप्त करने के लिए ये अपने मन और आत्मा को भी समर्पण के साथ लगा देते हैं, क्योंकि इनकी इच्छा होती है कि वह जनता पर शासन करें। राहु लगन में हो तो ये राजनीति में काफ़ी सफल हो सकते हैं, परंतु अगर इनमें अहम की भावना आ जाती है तो ये सक्सेस नहीं पा पाते। ये आसानी से चुनाव जीत सकते हैं। राहु लगन वाले व्यक्ति आत्मकेंद्रित होते हैं। अपनी पहचान बनाने के लिए राहु ये खुद रास्ता बनाते हैं। पहला घर स्वास्थ्य का भी होता है। राहु पीड़ित होने पर शरीर के ऊपरी हिस्से से रिलेटेड डिसीजेस हो सकती हैं। राहु लगन वाला जो वादा करता है वह पूरा ज़रूर करता है। ये अपने काम में मगन रहता है, इसका कोई भी दुश्मन नहीं होता। राहु लगन वाले के चेहरे पर काले तिल भी हो सकते हैं। व्यक्ति का आर्थिक लाभ भी काफ़ी होता है। राहु लगन वाला व्यक्ति परोपकारी, विनम्र, धैर्यवान, विवेकपूर्ण भी होता है। राहु एक के समय अगर सूर्य भी खाना नंबर एक में हो तो बिजनेस में अड़चने बहन के कारण आएंगी और भ्रम की स्थिति भी बनी रहेगी। अगर राहु एक में हो और सूर्य खाना नंबर दो में हो तो धर्म स्थान पर व्यक्ति नहीं जाएगा और उसकी अपने ससुराल से भी नहीं बनेगी। खाना नंबर तीन में अगर सूर्य हो और राहु एक में हो तो उसके भाई परेशान होंगे। राहु एक में हो और सूर्य चार में हो तो व्यक्ति के मामा परिवार भी परेशान हो सकता है।
सूर्य पाँच में हो और राहु खाना नंबर एक में हो तो उसका बेटा अवश्य होता है। सूर्य खाना नंबर छः में हो और राहु खाना नंबर एक में हो तो व्यक्ति की अपनी समधियों से नहीं बनती। सूर्य खाना नंबर सात में हो और राहु लगन में हो तो अदालत के कामों में वह फंसा रह सकता है। सूर्य खाना नंबर आठ में हो, राहु खाना नंबर एक में हो तो वह फिजूल खर्ची बहुत करता है, जो कि उसे नहीं करनी चाहिए। सूर्य खाना नंबर नौ में हो और राहु खाना नंबर एक में हो तो वह धर्म स्थान से भी दूर रहता है, वह मंदिर भी घर से हटा देता है। सूर्य खाना नंबर दस में हो और राहु खाना नंबर एक में हो तो उसे सांसारिक कामों में रस नहीं आता। सूर्य खाना नंबर ग्यारह में हो और राहु खाना नंबर एक में हो तो व्यक्ति फैसले करने के लिए जिस व्यक्ति को भी बीच बचाव के लिए बुलाएगा उसी की इंसल्ट करके उसको घर से भी बाहर भेज सकता है। खाना नंबर बारह में सूर्य हो और राहु खाना नंबर एक में हो तो रात को सोते समय पारिवारिक प्रॉब्लम हो सकती है। राहु लगन में हो तो उसका उपाय सूर्य से ही होगा, क्योंकि पाप ग्रह का उपाय उस घर में होने वाले उच्च ग्रह से ही होता है। बहते पानी में 400 ग्राम सीसा डालें। चांदी की चेन में चांदी का स्क्वायर टुकड़ा डालकर गले में पहने। जौ को दूध में एक अनुपात चार में मिलाकर बहते पानी में डालें। बहते पानी के बहते पानी में नारियल डालें। ससुराल से इलेक्ट्रिक सामान ना लें, ना ही नीलम की अंगूठी लें। जब शादी हो तो लड़की के पिता से बेड ज़रूर लें, इससे राहु शांत होता है। वर्ष कुंडली में अगर राहु लगन में हो तो मोर पंख लेकर नौ बार अपने शरीर पर राहु का मंत्र पढ़ते हुए लगाएं। राहु का मंत्र है ओम भ्राम भ्रीम भ्रोम सह राहवे नमः। एक बार फिर से मंत्र सुन लीजिए, ओम भ्राम भ्रीम भ्रोम सह राहवे नमः। सूर्य के अच्छे फल के लिए गुड़ का दान करें और धन की तंगी से बचने के लिए दूध, चावल और चांदी का दान करें। राहु के उपाय शनिवार को ही करने चाहिए। लगन में राहु हो तो अपनी शक्ल शीशे में देखकर उस शीशे को देवी के मंदिर में या जंगल में दे दें और राहु लगन वाला व्यक्ति नीले और काले कपड़े ना पहने तो बेहतर होगा और अच्छे परिणाम ले पाएगा। तो ये थी राहु के बारे राहु लगन के बारे में कुछ जानकारी। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।